Hello friend, welcome to my channel. आज मैं आपको एक सुंदर सी sweater design सिखाने जा रही हूँ। ये आप किसी में भी अप्लाई कर सकते हैं। ये बहुत ही सुंदर sweater design है। ये किस तरीके से बनाई जाती है ये मैं आपको बताने जा रही हूँ। देखिए, मैंने कुछ फंदे डाले हुए हैं। ये फोर के मल्टीपल फंदों से ये डिज़ाइन बनेगी और फोर के मल्टीपल फंदे और टू फंदे एक्स्ट्रा मैंने लिए हुए हैं। और ये किस तरीके से बनाई जाती है ये बता रही हूँ आपको। देखिए, कुछ फंदे लिए हैं और ये आपको सिखाने के लिए मैंने कुछ फंदे लिए हैं। अब मैं पूरी सिलाई पहले फंदे डालने के बाद सीधा सीधा निकाल लूँगी इस तरीके से। पूरी सिलाई को मैं उल्टी उल्टी अपनी निकाल लूँगी इस तरीके से। इस तरीके से देखिए फ्रेंड, पूरी सिलाई उल्टी उल्टी निकाल लूँगी। इस तरीके से मैंने पूरी सिलाई को उल्टी उल्टी निकाल लिया है। अब मैं डिज़ाइन शुरू करूँगी। डिज़ाइन में फ्रंट साइड से अब मेरी डिज़ाइन आएगी। किस तरीके से डिज़ाइन बनाती है देखिए फ्रेंड, पहला फंदा मैं एज स्टिच निकाल लूँगी। उसके बाद देखिए इस तरीके से पहले फंदे को नहीं, सेकंड फंदे को इस तरीके से इस तरीके से लूँगी और इसे इस तरीके से सीधा बिनूँगी। देखिए इस तरीके से सीधा बिनूँगी और जो ये फर्स्ट फंदा है उसको भी मैं सीधा बिनूँगी इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से सीधा बिनूँगी। ये देखिए फ्रेंड, मैंने फर्स्ट फंदा भी और सेकंड फंदा भी सीधा बिन लिया है। अब इसी तरफ, इस तरफ से भी इसको इसी तरीके से पीछे की साइड से पहले फर्स्ट सेकंड फंदा बिनूँगी और फिर फर्स्ट फंदा बिनूँगी इस तरीके से। ये देखिए एक डिज़ाइन बन चुकी है हमारी। अब हम मैं फिर वही डिज़ाइन बनाऊंगी। देखिए देखिए पहले सेकंड फंदा आगे की तरफ से इस तरीके से बिना, आपकी मर्ज़ी, आप इस फंदे को इस तरीके से छोड़ें या पहले बिन लें इस तरीके से। ये देखिए, और फिर पीछे की तरफ से सेकंड फंदा और फिर फर्स्ट फंदे को बिनना है और उसको इस तरीके से घुमाना है, जो इसका सीधा है वो आगे की तरफ हो जाए इस तरीके से। बहुत ही इजी डिज़ाइन है, एक बिगनर भी इसको आराम से अप्लाई कर सकता है। देखिए पहले सेकंड फंदे को बिनेंगे, फिर फंदा छोड़ेंगे और फर्स्ट फंदे को उठाएंगे, फिर फर्स्ट फंदे को बिनेंगे। ये देखिए ट्विस्ट करेंगे फंदे को, आगे का पीछे, पीछे का आगे। देखिए इस तरीके से देखिए one two three, three design बन चुकी है। ये देखिए मैं पीछे की तरफ पीछे ले जाऊंगी फर्स्ट फंदे को और आगे से सेकंड फंदे को आगे लाऊंगी और फिर इस तरीके से सीधा बुनूंगी। ये देखिए फिर इस फंदे को ट्विस्ट करूंगी, पीछे का फंदा आगे लाऊंगी पीछे की तरफ से और आगे का फंदा पीछे ले जाऊंगी। बहुत ही इजी डिजाइन है फ्रेंड, एक बार आप ज़रूर अप्लाई करें। ये देखिए फंदे छोड़े, पीछे आगे का फंदा पीछे और आगे की तरफ से पीछे का फंदे आगे ला गई सेकंड फंदा, फिर सेकंड फंदा पहले बुनूंगी फिर फर्स्ट फंदा। उसी तरीके से ये देखिए इसको भी, सो इसको पीछे की तरफ से करना है इस तरीके से, पीछे की तरफ से इस तरीके से बुनना है। ये देखिए बैक साइड से कोई डिजाइन नहीं है, बैक साइड से पूरी सिलाई हम उल्टी उल्टी बुन लेंगे इस तरीके से। फर्स्ट, सिर्फ फर्स्ट रो की डिजाइन है ये, फर्स्ट रो में ही एक डिजाइन आएगी, एक ही रो में डिजाइन आएगी। उसके बाद हम तीन रो सीधा उल्टा सीधा उल्टा इस तरीके से बुन लेंगे। दो रो में उल्टा और एक रो में सीधा। सिर्फ ये फर्स्ट रो में एक ही रो की डिजाइन है, हर फर्स्ट रो में डिजाइन आएगी और तीन सिलाई हमें सीधे उल्टे ही बुनने होंगे। ये देखिए हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो गई है बैक साइड से उल्टा ही बिना। अब थर्ड रो देखिए, इसको हम सीधा ही बुनेंगे, इसमें हमारी कोई डिजाइन नहीं है। देखिए सीधा पूरी सिलाई हम सीधी सीधी बुन लेंगे। बहुत ही इजी डिजाइन है फ्रेंड, एक बार ज़रूर अप्लाई करें और एक बिगनर भी इसको आराम से अपने स्वेटर पे अप्लाई कर सकता है। देखिए फ्रेंड ये कंप्लीट हो गई है सेकंड रो, थर्ड रो। अब देखिए फोर रो, मैंने बोला था कि दो रो उल्टी सीधी उल्टी उल्टी बुनेंगे हम। देखिए टू रो बिन एक फर्स्ट रो सेकंड रो बनी थी, अब ये फोर रो, इसको भी हम उल्टी उल्टी निकाल लेंगे इस तरीके से।
ये देखिए फ्रेंड, हमारी फोर रो कंप्लीट हो चुकी है। अब हमने जो डिज़ाइन फर्स्ट रो में निकाली थी उसी को रिपीट फिर वही डिज़ाइन निकालनी है। पहला फंदा एज स्टिच निकाल लेंगे, ये मैं उसी को रिपीट बता रही हूँ। ये देखिए जो पहले पहला फंदा है उसको ट्विस्ट करना है। ये देखिए उसको पीछे ले गए और आगे इस फंदे को आगे लाए, इस तरीके से बिन दिया। अब ये पीछे के फंदे को आगे लाए और आगे के फंदे को पीछे ले गए इस तरीके से। फंदे को ट्विस्ट कर लें और एक डिज़ाइन बन चुकी है। फिर सेकंड इस तरीके से हर ये डिज़ाइन एक पैटर्न, देखिए मेरे टू पैटर्न बन चुके हैं। आपको इस तरीके से हर फोर रो में ऐसे ही करते जाना है। ये देखिए मेरे टू पैटर्न बन गए। फिर वही रिपीट जो मैंने फर्स्ट पैटर्न में किया था, ये देखिए इस तरीके से ट्विस्ट किया। इस तरीके से ट्विस्ट करने के बाद ये ये इस तरीके से कर लिया और फिर सेकंड फंदे को पहले, फिर फर्स्ट फंदे को इस तरीके से। आप चाहे तो ऐसी बिन, बिना फंदे छोड़े भी ट्विस्ट कर सकते हो, आप चाहे तो <clears throat> फंदे निकालने के बाद भी ट्विस्ट कर सकते हो इस तरीके से। देखिए फ्रेंड, लास्ट में हमारे एज स्टिच फंदा बचा, एक फर्स्ट में एक लास्ट में मेरा एज स्टिच फंदा है। आपकी मर्जी, आप रखना चाहें या नहीं। ये देखिए मेरी डिज़ाइन दिख रही है, इस तरीके से डिज़ाइन आती है। अब बैक साइड से पूरी रो हम उल्टी उल्टी बुन लेंगे। ये देखिए फ्रेंड, बैक साइड से पूरी सिलाई हम उल्टी उल्टी बुन लेंगे। बैक साइड से कोई डिज़ाइन नहीं है। इस तरीके से सेकंड रो बैक साइड से। अब थर्ड रो फ्रंट साइड से पूरी सिलाई हम सीधी सीधी निकाल लेंगे। इस पे भी हमारी कोई डिज़ाइन नहीं है। पूरी रो सीधी सीधी निकाल लेंगे इस तरीके से।
इस तरीके से हमने पूरी रो सीधी सीधी निकाल ली है। अब हम फोर रो बैक साइड से पूरी सिलाई उल्टी उल्टी निकाल लेंगे। इस तरीके से पूरी सिलाई उल्टी उल्टी और ये फोर रो की डिज़ाइन है। देखिए फ्रेंड, कुछ इस तरीके से मेरा डिज़ाइन बन के आता है। ये देखिए, कुछ इस तरीके से डिज़ाइन दिखता है और बहुत ही प्यारा और ब्यूटीफुल डिज़ाइन है। एक बार आप ज़रूर अप्लाई करें। लास्ट में फ्रंट साइड से इस तरीके से दिखता है और बैक साइड से कुछ इस तरीका का दिखता है। लास्ट में मेरी वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और जो मेरे चैनल पर नए जुड़ रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं, जिससे मेरी वीडियो सबसे पहले उनके पास पहुंचे और वो मेरी वीडियो देख सके। इस तरीके से ये डिज़ाइन दिखती है। Thank you friend.